हरे कृष्णा, राधे राधे। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan, RPSC से तैयारी करने वाले सभी हिंदी विद्यार्थियों का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन है। पिछले वीडियो में एग्ज़ाम से एक माह के पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि आपकी एग्ज़ाम की डेट भी आ चुकी है। मैंने पिछले वीडियो में परीक्षा की डेट के साथ ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको बताई है कि आपको अब कैसे तैयारी करनी है, किस प्रकार से करनी है, क्या पढ़ना है, क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए, ये सब कुछ मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। नहीं देखा है तो जाकर चैनल की प्लेलिस्ट में मोटिवेशनल वीडियो में जाकर उसे देख लीजिए और उन्हीं बिंदुओं को आप अपनाइए, ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। और यदि पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि हिंदी से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आपको सारी तैयारी करवाई जा चुकी है और करवाई जा रही है। मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में आप लोगों से कहा था कि अभिव्यक्ति और माध्यम एक बुक है जो कि अभी हमारे विद्यालयों में चल रही है, राजकीय विद्यालय में, और ये जो बुक है ये आपके जनसंचार से रिलेट प्रश्नों को सॉल्व करती है। तो मैंने आपसे कहा था कि जनसंचार के लिए ये पूरी बुक मैं आपको पढ़ाऊंगी, ऐसी हमारी पहले बात हुई थी, लेकिन परीक्षा की तारीख जल्दी आ चुकी है और पहले भी इसके आने के आसार जल्दी ही थे। किताब करीबन 200-205 पेज की है और जनसंचार की एक पूरी पीडीएफ जो मेरे नोट्स थे वो मैं ऑलरेडी आपको टेलीग्राम पर सेंड कर चुकी थी। तो फिर मुझे लगा कि <clears throat> सॉरी कि मुझे ये बुक पूरी नहीं पढ़ानी चाहिए, विद्यार्थियों का बहुत समय ख़राब होगा, इसीलिए पूरी बुक का एक सारांश मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। मेन मेन पॉइंट्स, या हम मेन पॉइंट्स पढ़ेंगे और उन पॉइंट्स के साथ परीक्षा में किस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा वो तरीका मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। अगर आप चाहें तो पुराने जो पेपर है, यानी कि अभी जो 2020 में पेपर हुआ है, उस पेपर को आप यहाँ पर साथ लेके बैठ सकते हैं ताकि आपको आइडिया लग जाए कि परीक्षा में प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाता है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कुछ मेन मेन फैक्ट्स, कुछ ऐसे पॉइंट्स जो कि आपको परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। ये बुक का कवर पेज है अभिव्यक्ति और माध्यम, जो कि कक्षा 11 और 12 दोनों में समान रूप से चलती है। ये जनसंचार क्या क्या है इसमें? जनसंचार माध्यम और लेखन, सृजनात्मक लेखन, व्यावहारिक लेखन। कक्षा 11-12 के लिए हिंदी की एक पाठ्य पुस्तक है, ठीक है। और आगे देखिए, ये ही एनसीईआरटी और ये ही आरबीएससी, यानी आजकल सब चीज़ें एक हो चुकी है।
अब इसमें क्या विषय क्रम है पहले हम ये जान लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो कि इस बुक के अंदर है क्या क्या। मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, सारा सार आपके लिए है और ये तीन वीडियो में आपके सामने पूरा सार आएगा। ये पहला वीडियो है इसका। क्या क्या है इसमें? जनसंचार माध्यम और लेखन, जिसमें हम जनसंचार माध्यम, पत्रकारिता के विविध आयाम, विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन, पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया, विशेष लेखन स्वरूप और प्रकार। यहाँ आ जाएगा आपका सृजनात्मक लेखन, उसमें क्या क्या चैप्टर है, कैसे बनती है कविता, नाटक लिखने का व्याकरण, कैसे लिखें कहानी, डायरी लिखने की कला, कथा और पटकथा। आगे है कैसे करें कहानी का नाट्य रूपांतरण, कैसे बनता है रेडियो नाटक, नए और अप्रत्याशित विषयों पर लेखन। आगे देखिए तीसरा बिंदु है व्यावहारिक लेखन। इसमें आएगा आपका एक तो कार्यालयीन लेखन, जिसके लिए आपके बहुत सारे कमेंट्स मिलते हैं कि मैम कार्यालयीन लेखन करवा दीजिए। तो ये वही कार्यालयीन लेखन है जिसके लिए आप बार बार कहते हैं अर्धशासकीय पत्र, अनुस्मारक, परिपत्र, निविदा, ज्ञापन, है ना, ये सब। और मैंने इसके बारे में आपको कहा था कि इस बुक में निविदा और ज्ञापन नहीं है, बाकी सब कुछ है। तो और निविदा और ज्ञापन को आप कहाँ से पढ़ेंगे? जो हिंदी नवीन हिंदी व्याकरण रचना प्रबोध है, जो कक्षा नौ से लेकर बारहवीं तक राजकीय विद्यालय में पुस्तक चलती है व्याकरण की, उसमें मिल जाएगा। स्ववृत्त लेखन शब्दकोश, ये आपके परीक्षा में जो पाठ्यक्रम है उनमें पूरी की पूरी ये बुक है, आप सिलेबस को साथ लेके देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा, ये सारे पॉइंट्स उसमें है। अब देखिए हम वही पढ़ेंगे जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट, यानी यहाँ पर जनसंचार, सबसे पहले संचार क्या है, संचारक क्या है, ये चीज़ है। तो एक चीज़ आती है इसमें शोर, और उसमें सॉरी शोर नहीं, पांच चीज़ है ये, पहले हमें इसे समझना होगा। स्रोत या संचारक, ठीक है, यानी कि एक जो व्यक्ति है, यानी कि जो कि संदेश देने वाला है, उस संदेश देने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? स्रोत या संचारक। यानी क्यों स्रोत क्यों? क्योंकि उसी के माध्यम से वह समाचार वहाँ से निकलेगा, तो स्रोत वही व्यक्ति हुआ। वह व्यक्ति क्या करेगा? अपना संदेश देगा। अब वो संदेश जो देगा, उस संदेश का माध्यम क्या होगा, किस माध्यम से वह संदेश को दे रहा है। अब उसका माध्यम इंटरनेट हो सकता है, पत्र व्यवहार हो सकता है, टीवी हो सकता है, रेडियो हो सकता है, ये सारे किसमें आएंगे? माध्यम में आएंगे। और यहाँ से उस संदेशवाहक ने अपना संदेश दिया, माध्यम यानी कि रेडियो, टीवी, टेलीविज़न, इंटरनेट, इनसे, और प्राप्तकर्ता यानी सामने वाले व्यक्ति ने उसे प्राप्त किया। अब जब इसने प्राप्त किया तो प्राप्त करने के बाद ये जो दूसरा व्यक्ति है ये क्या करेगा, फीडबैक देगा। क्या करेगा, फीडबैक। यानी कि इधर से कोई मैसेज मिला और किसी माध्यम से हमारे पास पहुंचा। माना कि मैं यहाँ पढ़ा रही हूँ, यहाँ से जो भी मैं पढ़ा रही हूँ वो मेरे, मुझे, मेरे पास क्या माध्यम है आप तक भेजने का, यूट्यूब। और जैसे ही मैंने इसे यूट्यूब पर अपलोड किया और ये आपको मिल गया, उसके बाद आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, फीडबैक। और वापस से फिर से वो स्रोत संचारक, यानी यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। ये जो प्रक्रिया है यही लगातार क्या होती है, चलती रहती है। और इसमें बीच बीच में संदेश के बीच में शोर भी उत्पन्न होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, बाधा। यानी कितनी बार जब होता है ना कि पढ़ाते पढ़ाते कितनी बार आपने देखा होगा कि मैं कहती हूँ कि टेक्निकल इश्यूज आ गए थे, तो वो क्या हो गई, शोर हो गया, बाधा हो गई। अब आगे देखिए, इम्पोर्टेंट चीज़ है, जनसंचार के क्या क्या कार्य है, यानी जनसंचार के कार्य क्या है। जिस प्रकार संचार के कई कार्य हैं, उसी तरह जनसंचार माध्यम के भी कई कार्य हैं। उनमें से प्रमुख कार्य निम्न प्रकार है। अब परीक्षा में जो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा वो इस प्रकार से कि आपको ये जो मेन मेन हेडिंग्स है इनका विशेष तौर पे ध्यान रखना है। जैसे सूचना देना, शिक्षित करना, मनोरंजन करना, एजेंडा तय करना, निगरानी करना, विचार विमर्श के मंच, विचार विमर्श के मंच, क्योंकि परीक्षा में आएगा जनसंचार का कौन सा कार्य इनमें से नहीं है, तो अगर ये दे दिया गया तो वहाँ आपको ये पता होना चाहिए। अगर आपको ये सभी पॉइंट याद है तो आप वहाँ पर एक अलग से निकाल लेंगे। सत्य पूछता है तो भी निकाल लेंगे, असत्य पूछता है तो भी निकाल लेंगे। अब एक बार हम डिटेल देखते हैं। सूचना देना क्या है। जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य है सूचना देना। हमें उनके जरिए ही दुनिया भर की सूचनाएं या दुनिया भर से कह सकते हैं सूचनाएं प्राप्त होती है। होती है ना, व्हाट्सएप पे दिन भर हमें मैसेजेस मिलते हैं, फेसबुक से हमें बहुत सारे वीडियोस मिलते हैं, इंस्टा से हमें रील्स मिलती है। तो ये क्या है? ये एक तरह की सूचना ही है कि दुनिया में क्या हो रहा है। हमारी ज़रूरत का बड़ा हिस्सा जनसंचार माध्यम के ज़रिए ही पूरा होता है। शिक्षित करना, जनसंचार माध्यम सूचनाओं के ज़रिए हमें क्या बनाते हैं? जागरूक बनाते हैं।
लोकतंत्र में जनसंचार माध्यमों की एक महत्वपूर्ण भूमिका जनता को शिक्षित करने की है। यहाँ शिक्षित करने से आशय क्या है? देश दुनिया के हाल से परिचित कराना और उनके प्रति सजग रखना कि दुनिया में क्या हो रहा है वो आज हमें इंटरनेट के माध्यम से पता चल जाता है, क्योंकि इस वक्त जनसंचार का जो सबसे सशक्त माध्यम है वो है इंटरनेट। मनोरंजन करना। जनसंचार माध्यम मनोरंजन के भी प्रमुख साधन है। सिनेमा, टीवी, रेडियो, संगीत के टैप, वीडियो, किताबें आदि मनोरंजन के प्रमुख माध्यम हैं। अब है एजेंडा तय करना। एजेंडा क्या होता है, उसकी क्या लक्ष्य है, क्या उद्देश्य है, एक परफॉर्मा तैयार करना जिसे हम कह सकते हैं। जनसंचार माध्यम सूचना और विचारों के जरिए किसी देश और समाज का एजेंडा भी तैयार करते हैं। जब समाचार पत्र और समाचार चैनल किसी खास घटना या मुद्दे को प्रमुखता से उठाते हैं या उन्हें व्यापक कवरेज देते हैं तो वे घटनाएँ या मुद्दे आम लोगों में क्या बन जाते हैं, चर्चा के विषय बन जाते हैं। किसी घटना या मुद्दे को चर्चा का विषय बनाकर जनसंचार माध्यम सरकार और समाज को उस पर अनुकूल प्रतिक्रिया करने के लिए क्या कर देते हैं, बाध्य कर देते हैं, कर देते हैं ना। बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कह रही हूँ। जनसंचार माध्यम ऐसी चीज़ है कि अगर ट्विटर पे भी कोई आंदोलन चल गया या छिड़ गया तो सरकार की उस पर प्रतिक्रिया होती ही होती है, ठीक है ना। निगरानी करना। किसी लोकतांत्रिक समाज में जनसंचार माध्यमों का एक और प्रमुख कार्य सरकार और संस्थाओं के कामकाज पर निगरानी रखना भी है। अगर सरकार कोई गलत कदम उठाती है या किसी संगठन और संस्था में कोई अनियमितता बरती जा रही है तो उसे लोगों के सामने लाने की जिम्मेदारी भी किस पर है, जनसंचार माध्यम पर। यही तो काम है टीवी का, रेडियो का और इंटरनेट का, क्या देश दुनिया में हो रहा है जिसको सामने लाना। ये जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूँगी। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दें। आगे चलते हैं, विचार विमर्श विमर्श के मंच। जनसंचार माध्यमों का एक कार्य यह भी है कि वे लोकतंत्र में विभिन्न विचारों को अभिव्यक्ति का मंच उपलब्ध कराते हैं। इसके जरिए विभिन्न विचार लोगों के सामने पहुंचते हैं। जैसे किसी समाचार पत्र के संपादकीय पृष्ठ पर किसी घटना या मुद्दे पर विभिन्न विचार रखने वाले लेखक अपनी अपनी राय को व्यक्त करते हैं। तो ये न्यूज़पेपर आपने सब में पढ़ा है, वहाँ का जो संपादकीय पृष्ठ है वहाँ पर सब अपना अपना मत अलग अलग तरीके से लिखते हैं और हम देखते हैं कि नीचे राइटर का नाम लिखा होता है।
इसी तरह संपादक के नाम चिट्ठी स्तंभ में आम लोगों को अपनी राय व्यक्त करने का मौका मिलता है। इस तरह जन जनसंचार माध्यम विचार विमर्श के मंच के रूप में भी काम करते हैं। आगे है, कुछ मेन मेन हेडिंग्स वही लिए, इसीलिए आप अनावश्यक बिल्कुल परेशान ना हो। अब एक समिति होती है जो भी किसी कार्य को करने वाली है, उसके मुताबिक जनसंचार माध्यम के बतौर भारत में दूरदर्शन के क्या उद्देश्य हो सकते हैं, तो उसके ये उद्देश्य होते हैं सामाजिक परिवर्तन, राष्ट्रीय एकता, वैज्ञानिक चेतना का विकास, परिवार कल्याण को प्रोत्साहन, कृषि विकास, पर्यावरण संरक्षण, सामाजिक विकास, खेल संस्कृति का विकास, सांस्कृतिक धरोहर को प्रोत्साहन। ये पॉइंट्स आपको याद करने हैं। परीक्षा में अक्सर यही पूछा जाएगा कि जनसंचार माध्यम के बतौर भारत में दूरदर्शन का कौन सा उद्देश्य नहीं है। उसमें आपको ये सभी पता होंगे तो आप एक अलग से निकाल लेंगे। अब आगे देखिए, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न जो कि यहाँ से बनता है कि समाचार की कुछ परिभाषाएं हैं और ये एज it is इस तरीके से पूछी जाती है कि निम्नलिखित में से समाचार के लिए कौन सा कथन असत्य है। वहाँ आपको असत्य की पहचान करनी होती है या फिर सत्य की भी पहचान करनी होती है। तो ये लाइंस आपको बिल्कुल रटी हुई होनी चाहिए। प्रेरक और उत्तेजित कर देने वाली हर सूचना को हम क्या कहते हैं? समाचार। समय पर दी जाने वाली हर सूचना किसका रूप धारण करती है? समाचार। किसी घटना की रिपोर्ट क्या है? समाचार। और समाचार जल्दी में लिखा गया इतिहास है। ये आपको बिल्कुल ये फैक्ट याद होने चाहिए। आप देखिए, सामान्य तौर पर किसी भी घटना, विचार और समस्या से जब समाज के बड़े तबके का सरोकार हो, यानी आमना सामना हो, तो हम यह कह सकते हैं कि यह समाचार बनने के योग्य है। लेकिन किसी घटना, विचार और समस्या के समाचार बनने की संभावना तब बढ़ जाती है जब उसमें निम्नलिखित में से कुछ अधिकांश या सारे के सारे तत्व शामिल हो। यानी हम जो नीचे अभी तत्व पढ़ने वाले हैं, ये सभी तत्व उसके अंदर हैं, उस समस्या में, उस घटना में, उस विचार में, तो फिर वो क्या बन जाएगी? समाचार बन जाएगी। पहला तत्व है नवीनता, दूसरा निकटता, तीसरा प्रभाव। और आगे के तत्व देखिए, जनरुचि, टकराव या संघर्ष, महत्वपूर्ण लोग, उपयोगी जानकारियाँ, अनोखापन, पाठक वर्ग, नीतिगत ढांचा।
ठीक है, अब देखिए संपादन के सिद्धांत क्या क्या है। पत्रकारिता कुछ सिद्धांतों पर चलती है। एक पत्रकार से अपेक्षा की जाती है कि वह समाचार संकलन और लेखन के दौरान इसका पालन करेगा। एक चीज़ मैं बता दूं, आप यहाँ ये कंफ्यूज ना होना, मैडम ये व्यावहारिक लेखन है, सृजनात्मक है, कार्यालयी है। तीन वीडियो आएंगे, तीनों के अंदर बिल्कुल निश्चिंत हो जाना कि पूरा अभिव्यक्ति और माध्यम की बुक का सार और पूरा निचोड़ मैं ले चुकी हूँ। आपको तो सिर्फ इसको याद करना है, ठीक है। आप कह सकते हैं कि ये पत्रकारिता के आदर्श या मूल्य भी हैं। इनका पालन करके ही एक पत्रकार और उसका समाचार संगठन अपने पाठकों का विश्वास जीत सकता है। किसी भी समाचार संगठन की सफलता उसकी विश्वसनीयता पर टिकी होती है। पत्रकारिता की साख बनाए रखने के लिए निम्नलिखित सिद्धांतों का पालन करना ज़रूरी है। अब देखिए, पत्रकारिता कुछ सिद्धांतों पर कार्य करती है। अब यदि पत्रकारिता को काम करना है और अपनी साख यानी अपनी एक वैल्यू बना के रखनी है तो उसे कुछ सिद्धांतों का पालन करना होगा। और याद रखिएगा, अक्सर प्रश्न सत्य असत्य में ही पूछा जाएगा, तो आपको ये सभी सिद्धांत याद होने चाहिए कि पत्रकारिता किन किन सिद्धांतों पर चलेगी। तथ्यों की शुद्धता यानी एक्यूरेसी पर, वस्तुपरकता ऑब्जेक्टिविटी, निष्पक्षता फेयरनेस, संतुलन यानी कि बैलेंस, स्रोत यानी कि सोर्सिंग, एंट्रीब्यूशन, इन पर चलेगी। ठीक है, अब देखिए मुद्रित माध्यमों में लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य बातें, यानी मुद्रित माध्यम में लेखन के लिए किन किन बातों का ध्यान रखा जाना आवश्यक है। और ये तीन देकर और लास्ट का दे दिया उपयुक्त सभी, तो आपको यदि ये याद होंगे तो आप आराम से निकाल लेंगे। लेखन में भाषा, व्याकरण, वर्तनी और शैली का ध्यान रखना जरूरी है। प्रचलित भाषा के प्रयोग पर जोर रहता है। दूसरा क्या है, समय सीमा और आवंटित जगह के अनुशासन का पालन करना हर हाल में ज़रूरी है। तीसरा, लेखन और प्रकाशन के बीच गलतियों और अशुद्धियों को ठीक करना ज़रूरी होता है। चौथा, लेखन में सहज प्रवाह के लिए तारतम्यता बनाए रखना ज़रूरी है। टीवी खबरों के विभिन्न चरण। किसी भी टीवी चैनल पर खबर देने का मूल आधार वही होता है जो कि प्रिंट या रेडियो पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रचलित है। यानी जो प्रिंट और रेडियो पत्रकारिता में प्रचलित है वही आधार टीवी पर खबरें देने के लिए होता है। यानी कि क्या है, सबसे पहले सूचना देना। इस पॉइंट को बहुत अच्छे से लिख लेना। और एक चीज़, ये जो मैं आपको यहाँ बता रही हूँ, इनको कॉपी में चाहो तो लिख लेना, बिल्कुल शॉर्ट नोट्स है ये।
टीवी में भी ये सूचनाएँ कई चरणों से होकर दर्शकों के पास गुजरती है। अब देखो, टीवी में एक न्यूज़ है, वो हम दर्शकों तक कैसे पहुंचती है? सबसे पहले फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़, फिर dry anchor, phone in, anchor visual, anchor bite, live, anchor package. अब एक चीज़ बता दूं, इनकी डिटेल्स भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना, कि इस, इसका मतलब क्या है, ड्राई एंकर क्या होता है, फ़ोन इन क्या होता है, एंकर विजुअल क्या है, एंकर बाइट क्या है, लाइव क्या है, एंकर पैकेज। और ये मैंने जो आपको मेरे नोट्स भेजे थे जनसंचार के, पूरी पीडीएफ, और यूट्यूब पे भी मैं बता चुकी हूँ उसको, तो उसमें आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएगी कि कौन क्या होता है, ठीक है। इसमें मैंने नहीं लिया क्योंकि आपका समय ख़राब होगा इस वजह से। तो ये पहले वीडियो में ये पूरी जानकारी अभिव्यक्ति और माध्यम की, ऐसे ही दो वीडियो और आएंगे। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, और पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। हरे कृष्णा, राधे राधे।